हेलो फ्रेंट डबलो एस क्यूब टैक के चनल पर मैं सुरेंद्र आपका एक बाए फिर से वेलकम करता हूं फ्रेंट्स आज नाइज क्लास के इटी में हम लोग डिसकस करने वाले हैं अपने सब्जेक्टिव स्किल्स के फिर्ष्ट निट हम लोग जानते फ्रेंट्स हमारे प क्या नाम है वो क्या है अपने पास अप्लिकेशन ऑफ इट इन इस इंडिस्ट्री यह सारी चीजी आपको अच्छे से पता है कि अपना यूनिट क्या है कौन-कौन से यूनिट से जिसमें हम लोग आज डिसकस करें यूनिट 1 को और यूनिट 1 जो है फ्रेंट्स इस जो टै इस चाप्टर से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे इन्ट्रिक्राइक्शन को लेकर कि है तुसके बाद बैचेंगे यहाप information टेक्नोलोजी को Information Technology Unable Services को जैसे कि Friends Call Center है BPO है, BPM है Business Process Outsourcing है Business Process Management है Call Centers है इनको हम लोग एक ही करके Discuss करेंगे Then उसके बाद आपके पास आएगा Applications of IT तो यह आपना पार्ट है वो अगले वीडियो मा आदाएगा तो इसमें हम लोग दखेंगे Applications of IT क्या-क्या है हम लोग Home and Every Life में IT को कैसे यूज करते हैं आप लोग जानते हैं गहर पे बैठें-बैठें हम लोग कई बार Educations के लिए यूज करते हैं कई बार हम लोग Electricity का Bill Pay करने के लिए करते हैं कई बार हम लोग केवाल Entertainment के लिए यूज करते हैं और साथ में आपके पास जो हम लोग जानते हैं बहुत सारे एप हैं, बहुत सारे कह सकते हैं कि प्लेटफॉर्म से जहां पर हम लोग जो है वो आईटी को यूस करते हैं, आप स्कूल में भी देखते होंगे, स्मार्ट बोड हैं आपके पास में ठीके, या कई बार कुछ के अंतर हम लोग अटी को यूज करते हैं इसी तैप से आपके पास लाइबरेरी में वोग यूज करते हैं इसी तैप हम लोग है सकते बिल्सस kiss одноकित में tääर बैंकिंग मेसर ऐखिलिंस कम्यूनिकेशन और सोशाल मीडिया इसी तब से एंटरेंटमेंट है हेल्थ केर है ठीक है सेंटाफिक्स रिसर्चेज जो होती है इंजिनेरिंग और गॉर्मेंट एंड पबलिक सर्विसेज में भी हम लोग आईटी को यूज में लेते हैं तो यह सारे जो टॉपिक्स है कि करके हम लोग आगे डिसकस करें तो फि से रात को सोने के बीच में कई बार तो मैं कह सकता हूं सोते सोते वे भी आप लोग जो है वह आईटी को डारेक्ट या इंडारेक्ट तरीके से यूज करते तो वह कैसे करते हैं आगे बात करते हैं यहां देखें तो इन्फॉर्मेशन और कम्यूनिकेशन टेक्नलोजी यान उसमें भी जो कंटेंट है वो इस चाप्टर से रिलेटेड ही होगा उसका जो फर्स चाप्टर है और उसके बाद में जो है वो पर्टिकुलर कंप्यूटर और हाडवेर और सॉफ्वेर और उन चीजों से मिल करके आगे चलता जाएगा तो एक बार हम लोग यहां देखते ह टर आप इस में नहीं क्या-किया काम करते हैं अप जानते हैं आप Google Map यूस्थ करते हैं यहां से अंनलाइन चौपिग अगराव आप जो कर रहे हैं ऐसे कुछ एक्जामपल से आई सीटी के थी कि तो बेसिकली आई सीटी है क्या आई और सी दो अलग अलग वर्ड है एक जिसमें हम लोग बात कर सकते के वलके यहां पर कम्यूटर बोल सकते हैं कम्यूनिकेशन जब हो सकते हैं आपके पास इसे बहुत सारे एक्जामपल से अपने पास में जो हम लोग कह सकते हैं एक टूल्स में इंक्लूड हो गया है जिसमें लोग जिसको हम लोग यूज करते हैं आप आप फ़ल करने के लिए online के लिए कर सकते हैं किसी के साथ come here कि कुछ करने के लिए हो सकत है या social networking यहाँ एनकि social media के तुरूँ आप आप आपके पास एक बाइग का कम्युंकेशन है आप किसी को information पहुचाना चाहरहें information आपके पास कोई भी टूल जिसमें information या communication technology को यूज में लिए रहता है वो सारे friends आपके पास ICT के tools होते हैं इसी टाप से कर हम बात करें तो the information technology enabled services ठीके ऐसी बहुत सारी services है जो information technology को use करते हुए service अपनी provide करती है like हम लोग अभी discuss करते हैं एक आपके पास है call center है एक आपके पास BPM है एक आपके पास BPO है जिसको आगे हम लोग detail में discuss करेंगे तो वो सारी के हैं आपके पास मैं यहाँ पर कह सकते हैं कि IT enabled services है तो friends हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर है the information technology enabled services यहनि कि IT sector has not only change the way the world look at our country but has also made significant contribution to the Indian economy तो obvious है हम लोग जानते हैं आप आजकल बहुत सारी channels वगर देख रहे लाग टीवी पर देख रहे होंगे आप लोग बहुत सारी shopping websites हैं बहुत सारे ऐसे organizations हैं बहुत सारी ऐसी companies हैं जो किसी दूसरी country के या किसी दूसरी company के लिए कुछ extra efforts लगा के उनके business को किसी ना किसी तरीके से enhance करती है तो वो जो reasons हैं ठीके वो reasons हम लोग आगे discuss करेंगे basically कि आखिर वो कौन कौन सी company है वो क्या क्या काम करती है वो सारी चीज़े हम लोग आगे discuss करेंगे लेकिन यह चीज़े clear हो गई होगी कि जो IT enabled services है वो किसी दूसरी company की growth के साथ वो इंडिया की जो GDP है या कह सकते हैं कि इंडियन जो economy है उसको भी growth करवाती है बेसिक चीज़े हैं बिल्कुल clear हो चुका होगा आपको इसी राप से फ्रेंट्स हम लोग देखते हैं एक और next example तो इसमें हम लोग देख सकते हैं ICT को use करते हुए कि ICT है हम लोग basically बात करते हैं IT जो है IT means creating managing storing and exchanging information ठीके तो IT क्या information technology क्या है आपके पास जिसमें हम लोग information को एक जगे से दूसर जगे पर send कर सकते हैं तो आगे information को create करते हो देनी कि आपके computer पर आपने कोई data डाल करके information create कर दिये आप उसको manage करते हो किस तरीके से वो data आपके computer पर save होगा या कैसे आप उसको store करते हैं किस तरीके से आप उसको exchange करते हैं IT includes all type of technologies तो बेसिकली जो हम लोग बात कर रहे थे कि information को create करना जो आपके पास hardware है जिनको use कर सकते हैं आप software को use कर सकते हैं जिसके तरो आप अपने information को create कर सकते हैं retrieve कर सकते हैं store कर सकते हैं manage कर सकते हैं या exchange भी कर सकते यहां पर fan CCTV camera लगे वे यहां पर टीवी लगी वी यह YouTube है यह almost आप देखें इसमें सारी चीज़े लाइक हम लोग जानते हैं कि आजकल जो fan जो है ठीक है आपके पास आज-पास आपको जो कुछ भी चीज़े दिखाई दे रही है almost वह सारी के सारी जो है फ्रेंट्स वह आइटी अनेबल होने के चांसे हैं हाई है तो basically IT क्या है IT enabled services जो है आगे हम लोग अभी discuss करने वाले लेकिन IT के बारे में आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा इसी टाप से फ्रेंट्स अगर हम बात करें तो IT is a tightly integrated part of business obviously business के साथ में भी चलता है तो थोड़ा सा business के साथ देखने वाले computers तो computers and information system are an essential part of every business today obviously आज आप छोटे से छोटा business में देखें तो वहां पर भी जो है computer या computer enabled कोई ने कोई machine जो है वहां पर यूज की जाती है जैसे चोटे से चोटी business में बात करें लाइक कोई सबजी की shop भी है तो आप देखते हैं आजकल वहां पर जो weight machine जो है जो तराजू जो है वह भी आजकल computerized हो चुका है तो इसी टाप से आप देखते हैं वहां पर बिल अगर प्रिंट करके देना वहां जो सारी चीज है अल्मोस्ट पूरा computerized हो चुका है तो हम लोग यह भी कह सकते हैं कि हर टाप के चोटे से चोटे बिजनस में भी computer यूज करते तो अगर कोई डंका बिजनस लाइक बड़ा को बिजनस है आपके पास में तो वहां तो computer हो गई होग क्योंकि इतनी सारी information अपने उस बिजनस में होती है उन सबको create करना उन सबको manage करना उन सबको store करना उनको किसी को pass करना like किसका कितना bill है अगर अपन बात करें किसकी कितनी अपने पास जो amount जो है अपनको pay करना है अपने पास payment आने वाला है या किसकी क्या service है उसको क्या काम करवाना है जो कुछ भी information है वो सारी की सारी जो है हम लोग computerized ही करते हैं इसी टाइप से अगर देखें तो ITS several benefits for a business such as it helps in reaching more potential customer developing a business relationship with potential customer ठीक है इसी टाइप से streamlining operations ठीक है इसी टाइप से reducing cost improving efficiency maximizing profit minimizing waste providing better services to customer supporting better relationship with key partners and allowing customer to better guide the business ठीक है तो basic चीज़े हैं business में हम लोग IT को किस तरीके से use करते हैं I think आप देख सकते हैं फिर मैंने एक image डाली है तो almost जो कुछ भी काम हो रहा है किसी को email करना है कोई information किसी को पास करनी है या किसी की कहीं कोई meeting है almost सारी के सार चीज़ें जो है हम लोग computer based पर ही कर रहे हैं I think हम लोग क्या भी सकते हैं कि business की बात करें थे तो हम लोग हमारे पास एक नाम आता है हम लोग जानते फिंट्स लैक इ-commerce ठीक है इक इ-commerce जानते हैं online shopping जानते हैं तो एक shop हमें पता भी नहीं का है हम वहां पर order पेकर order जो है वो place करते हैं वहां पर हम लोग अपना payment पे करते हैं वहां से order अपने घर पर जो है वो मिल भी करें यहनि कि यहां पर हम discuss करेंगे call centers को लेकर के यहां पर हम लोग discuss करेंगे बिपी ओ को लेकर के बात करेंगे MNC क्या होती है आपके पास में या ऐसी और भी जो ISP जो है ऐसे और भी कुछ example है जिनको हम लोग discuss करने वाले तो फ्रेंट सबसे पहले देखते हैं इस पर्टिकुलर कुछ companies होती है जो किसी फर्स पार्टी का जो बिजनस है उसको प्रमोट करती है उसके customers को enhance करने के लिए यहां कि उनके जो marketing strategy को develop करने के लिए तो यहां पर हम लोग बात करने वाले आईटी इनेबल सर्वीसेज के बारे में तो आईटी इस आलसो कॉल्ड वैब अनेबल सर्वीसेज ठीक है और रिमोट सर्वीसेज डैट कवर दा एंटार ओपरेशन्स with exploit information technology for improving the efficiency of an organization ठीक है इसी रैप से देखे तो friends next है आपके पास इस सर्वीसेज प्रोवाइड वाइड रेंज ओफ करियर ऑप्शन्स ओव्यसे है कि हम लोग जानते हैं अगर आप जो है इस फिल्ड में अगर रहते हैं आईटी अनेबल कंपनीज में अगर आप जाएंगे तो यहां पर आपके पास जो नए-ने टाइप के अपॉर्चुन मैनेजमेंच मेंट है आपके पास से इसे उसे पर पास मैदिकल बिलिक करें हैं तो यहांपर जो है आई-टी को यूज कियOT इन saint पवीच में कोईएड ऑप्वर्थ से जहां IT को यूज़ किया जाए का मैन पावर की रिक्वार्मेंट होगी तो हमारे लिए सकते हैं अलग अलग टाइप के नहीं टाइप के करियर्स जो है वो क्रियेट होते जा रहें तो आईटी जो है हमारी लाइप में हमें बहुत ज़्यदा सपोर्ट भी करती है इसी तरफ से अपने पास है यहां पर कॉल सेंटर होता क्या है हम लोग जानते हैं जहां पर की कुछ लोग बैठे होते हैं उनके पास computer systems होता है हम लोग उनको कॉल करते हैं वह हमारी problem सुनते हैं हमारे problem का एक solution प्रोवाइड करते हैं ऐसा भी हो सकता है कि कुछ companies जैसे आप जानते भी होंगे कि बहुत सारी ऐसी companies होती है जो particular इंडिया में ही नहीं बट फिर भी वह आपने कुछ products जो है वह इंडिया में based यह उस company से related उस products से related in case आपनको कभी क हम लोग चांदे जैसे आजकल बहुत सारे आपके पास ऐसे call centers available है जहां आप बस एक call करिए उसके बाद वह आपकी सारी problems जो है वह सुनते और उसके बाद उसका solution भी आपको provide करवा देते और ऐसा भी हो सकता है कि वह पिर कुछ particular service person जो भी है like service person means यहां पर हो गया कि अगर क कोई product में कुछ mistakes है तो उसको service करने के लिए कुछ particular persons को अपने घर पे बेज करके उसकी service भी करवा सकते तो call centers क्या होते हैं हम अपनी problems उनको बताते हैं हमारी problem इस product से related कुछ problem आये तो हम उनको बताते हैं वह हमें जो है वापस उसका जो है reply करते ताकि हम लोग उन सारी हैं जैसे अगर हम लोग बात करें चोटे से चोटी company अगर हम बात करते तो वहां पर भी क्या एक particular कोई reception पर होगा like हम लोग जो कुछ भी हमारी queries हम उनको से query कर सकते हैं वो अपनी जो भी हमारी inquiries है उसको वापस जो है feedback देता है ठीक है इसी type से देखे तो call center is a specialist centralized facility that handles phone calls between organizations and customer or prospective customers ठीक है call centers can handle inbound calls ठीक है outbound calls and both type of calls ठीक है तो basic चीज़े है call center क्या है आपको समझ में आ गया होगा इसी type से friends next हम लोग जो discuss करने वाले हैं वो है अपने पास है business process outsourcing देखे नाम याद रखना है आपको outsourcing outsource का मतलब क्या हो गया आपके पास यहाँ एक company है यहाँ आपके पास एक डूसरी company है और यह इसको कुछ सामान बेचना चाहती है अब यह direct नहीं बेच पारी है तो यह इसको कहेगी और यह इसको जो है वो products जो है बेच सकती है या केवल product बेचने को लेकर के नहीं उसके business से related को दूसरी जो problems है उनका solutions भी जो है वो कर सकती केवल particular product नहीं basically हम लोग कह सकते है mostly अगर हम बात करते है BPO को लेकर के तो हमारे mind के अंदर क्या आता है कि BPO ऐसी कुछ organizations होंगे ऐसे कुछ companies होती है जो क्या करती किसी एक particular company की जो भी like marketing strategy को जो है वो develop करना है क्या कुछ examples हम लोग देख लेते हैं some of the BPO services are as follows like financial है accounting services provide करा सकती टेक्सेशन करवा सकती है insurance service provide करती है e-publishing करवाती e-publishing तो आप लोग जानते होंगे इसी आप से आपके पास web promotion है त तो उस particular company को market में जो है वो जो strongly खड़ा रहने के लिए उसको क्या कुछ करना है तो e-publishing आगया आपके पास web promotion आगया legal services provide कर सकते content writing आपके पास एक और और जो आपके पास service हो सकती है इसी टाप से friends multimedia है design service है आपके पास document management service हो सकती है software testing हो सकती है अगर वो IT company है तो इसी टा तो बहुत सारे आपके पास कुछ examples है जिनमेंसे अगर आपन बात करें तो यह सारे की सारी जो service है एक particular किसी company को अगर हम चाते है के friends उसकी business strategy को और ज्यादा enhance करें उसको direct या indirect तरीके से उसको हम लोग support करवा सकें ऐसी ही company को आपन क्या बोलते है BPO services या BPO business process outsourcing तो BPO service होती क्या है basically मैं कह चुका हूँ कि यह एक अलग company होती है जो किसी दूसरी company के लिए business उसका जो business enhance करने के लिए उसको support करती है तो BPO service means performing business operation through and outside service provider BPO also comes under IT services as IT play a very useful role in optimizing the business performance तो BPO industry is highly organized and enhance various kind of jobs are outsourced in India तो obviously हम लोग जानते हैं बहुत सारी companies ऐसी होती है जो आज BPO company है तो किसी दूसरी company के business को develop करने के लिए उसकी business को और जदा जो है वो enhance करने के लिए एक कोई दूसरी company होती है वो उसको कहती है ठीक है मैं tie up होता है उनके बीच में legal documentation होते है उनको किस तरीके से promote करना है वो स आपने पास जो topic है वो आपके पास है business process management BPM अब BPM क्या होता है बेसिक है इसमें चीज समझ रहे होंगे business process management उस business में जो कुछ भी process हो रहा उन सब को manage करने के लिए ठीक है आप देख सकते हैं आपके आसपास जो कुछ भी product आप देख रहे हैं उस product को बनने के time ठीक है तो व इस वो जो business है उस company का जो मालिक है ठीक है वो क्या सोचता है कि यार मैं ऐसा कुछ काम करें जिसमें मेरी manpower कम से कम हो और सबसे ज्यादा ज्यादा काम क्या हो अपना IT को use करते हुए हम लोग क्या करें अपने production और ज्यादा fast करें तो basically यहाँ पर जो है वो हम कह सकते हैं कि BPM होगा किस तरीके से होगा वो सारी कुछ चीज़ें यहाँ पर discuss करते हैं then उस design के बाद वहाँ पर वो एक model create करते हैं finally हमारे पास यह product बन रहा है और अब इस product को जो है वो execute करते हैं अब किसी भी टापका product हो सकता है कोई services भी आपके पास हो सकती है तो उसको execute करते हैं कुछ भी design हमने बनाया उस design के base पहले model create किया model के बाद उसको execute किया execute के बाद हम क्या करें monitor करें कि जो कुछ भी काम है क्या वो सब कुछ साही है उसके flow में थोड़ा सा changes करके देखते हैं जैसे आपने इसके flow में थोड़ा सा changes किया changes के बाद में आप देखते गए कि यार इसका result हो है वो progress करता हूँ जा रहा है पहले कुछ ता फिर उसमें कुछ और changes कि फिर कुछ और changes कि इस ताप से आपका जो business है वो growth करता रहे तो basically आपके पास यहाँ पर इस type के business में हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर use क्या आता है आपके पास IT तो IT से IT enabled services क्योंकि अपने पास यहा तो इन टाप का जो management होता है क्या चीज बनेगी किस तरीके से उसकी packing होगी और मौस सारी चीजे हम लोग यहाँ कह सकते हैं तो वो सारी के सारी चीजे जो आपके पास है वो BPM से related आपके पास आती है तो business process management है क्या ठीक है the IT BPM यहाँ कि आपके पास में the IT business process management industry has been killing India's growth in addition to contributing towards the country's growth जो भी आपके पास GDP है and exports the growth of the IT BPM industry has provided India with the wide range of economic and social benefits which includes creating employment, rising income levels and promoting exports it has placed India on the world map with an image of a technologically advanced and knowledge based economy तो I think यह चीजे clear होगी कि BPM उसको use करते वे India जो है वो बहुत ज़दा growth करता हुआ जा रहा है और अपने GDP के अंदर भी जो है यहाँ पर GDP भी अपना increase होता है तो बहुत सारे reasons है जिसकी वज़ेस से अपना जो BPO service और जो आपके पास BPM services है तो इनकी भी growth होती है basically अगर अपन बात करें यहाँ पर तो friends BPO services के बारे में बात करा हूँ कि BPO service industry is doing exceptionally well in India because of the following advantage क्या-क्या है एक तो यह है कि आजकल जो BPO companies जो है वो high-tech hardware and softwares को use कर रही है इस वज़े से उनकी जो service की quality है वो best होती जा रही है तो इस वज़े से जो है वो BPO जो है वो इंडिया में अच्छे से growth कर रहा है इसी टाप से they follow quality check to ensure error free and exceptional services तो वो basically starting में यह देखते के या अपने पास error आने के chances कम होने चाहिए तो और से अच्छा और उससे भी अच्छा फिर उससे भी अच्छी जो है वो quality based जो है वो service provide करना चाहते हैं उसके लिए वो hardware and software को use में लेते हैं इसी टाप से देखें तो government जो है तो government of India जो है ये भी अपने को जो है increase करती है बीपियो इंडस्ट्री के लिए आप लोग जानते भी है कि अलग अलग टाइप के infrastructures वगरा प्रोवाइड करी है और आजकर जो government वो है जो start-ups वगरा के capable of delivering numerous types of BPO service and exceptional quality तो ये कुछ ऐसे reasons है जिनको use करते हैं हम लोग कह सकते हैं कि बीपियो इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो हाई होती जा रही है और उसके लिए कुछ advantage जो है वो भी हम लोग या देख सकते हैं इसी ताप से friends अगर हम लोग next देखें तो अपन किया है इस ताप से examples होंगे तो पहले हम लोग देखते हैं यहाँ पर structure of the IT BPM industries के अंदर the organization with the IT BPM industries are categorized along the following parameters ठीक है कौन-कौन से है sector the organization is serving ठीक है type as well as range of offering the organization provides इसी टाइप से geographic spread of operations और लाश्ट है आपके पास revenues and size of operations ठीक है इसी तरीके से अगर हम देखें हैं तो आपके पास जो अपने पास इस particular IT BPM के अंदर अगर हम लोग देखें तो आपके पास अलग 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 ताइप की जो है वो companies हो जिसमें आपर पहले देखेंगे यहाँ पर multinational companies क्या होती फ्रेंड्स तो basically कह सकते हैं कि multinational company have their headquarters outside India ठीक है but operate in multiple जो भी आपके पास location worldwide including those in India ठीक है तो headquarter इंडिया के बाहर है लेकिन इंडिया के अंदर और बहुत सारी companies के अंदर यह अपना business करती है ठीक है तो multinational companies तो basic है आपको पता है इसी टाइप अपन बात करें तो next है आपके पास वह है ISPs है ISP टर्म बहुत सारी अलग अलग जगे यूज आता है जैसे कि आप लोग जानते इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इन्हीं कि जो company आपको इंटरनेट प्रोवाइड करती है उसको भी हम लोग ISP कहते हैं टिके with their operations in India most of these organizations have their headquarters कहा है in India while having offices in many international locations तो ISP स्का headquarters इंडिया में है और वो दूसरी अलग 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 countries में भी अपने service जो है वो प्रोवाइड करती है इसी टाइब से आपके पास एक और नाम आता है फैंस वो है Global In-House Center तो GIC क्या देखी क्या लिखा है Global In-House, In-House Center से इसका मतलब है यह कुछ ऐसी companies होती जो direct अपने client के साथ deal नहीं करती यानिकि यह कह सकते हैं कि यह इनकी एक main company है, एक parent company है और इसके अंडर में इसकी एक और child company हो सकती है और इसके यह customers है, तो देखिए यह केवल इसको support करते हैं यह निकि यह जो company है आपके पास में Global In-House Centers तो यह company क्या करती है, अपनी parent company के लिए जो है develop करती है कुछ भी task जो भी यह, और यह company जो है वो अपने clients के साथ direct deal करती है तो Global In-House Centers में क्या है, GST organization cater to the need of their parent company only and do not serve external clients, ठीकिए This model allow the organization the option to keep IT operations in-house and at the same time take advantage of expanding their global footprint and offering opportunities for innovation in a cost-effective manner तो basically आपके पास क्या है, कि यह company जो है, वो केवल अपने parent company के लिए ही काम करती है यह direct अपने client के साथ में जो है, वो deal नहीं करती है उसके बहुत सारे इनको benefits भी रेते है तो आप जानते हैं, बहुत सारी ऐसी companies के बारे में आपने सुन लगा होगा, जो क्या करती है किसी एक company ने किसी दूसरी company को खरीद लिया है और उसके बाद में वो company direct अपने customers के साथ deal नहीं करती है वो particular अपने parent companies के लिए काम करती है कि IT को यह नहीं कि IT या ICT को हम लोग कौन कौन से fields में जो है वो यूज कर रहे थे जिसको हम लोगोंने short में discuss कर रखा है इसी तरीके से friends हमने देखा था कि वहाँ पर IT enabled services कौन कौन ती थी जिसमें हम लोगोंने देखा था वहाँ पर की call center क्या है BPO क्या है BPM क्या है अब just start करें 9th class के लिए तो friends मैं चाहता हूं कि आप भी हमारे चैनल को जो है वो like करें subscribe करें आपकी मन में जो कुछ भी doubt से आप comment करिए और साथ में आपके आस पास जो कोई भी friends 9th class से related जो भी students से आप उनको भी आपके friends circle में जो कुछ भी है वहाँ पर भी जो है आप message करें और साथ में उनसे भी आप कहिए कि आप हमारे चैनल को like करें जिसे कि friends हम लोग जो है वो आगे आने वाले वीडियोस के अंदर बहुत सारे नए नए टाप के content जो है आपके लिए available करा सकेंगे और जितने जादा आप लोग comment करेंगे जितने जादा आप लोग like करेंगे जितने जादा आप लोग subscribe करेंगे friends हम लोग जो है उतने ही उत्सा के साथ जो है और अच्छे से वीडियोस बहाते था तो friends मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है वो इन वीडियो को लाइक करें साथ में सब्सक्राइब करें और साथ में आप अपने friends को जो है message convey करें तो friends देखते हैं आखिर इस chapter में अब हम लोग क्या क्या discuss करने वाले तो friends इस chapter में अब हम लोग जो discuss करेंगे वो है आपके पास IT अप्लिकेशन ठीक है कि IT का जो अप्लिकेशन एरिया है आप देख सकते हैं इमेज है जिसमें कहीं से भी देखें कंप्यूटर को हम लोग कहा का यूज कर सकते हैं तो वह बिजनस में कर सकते हैं साइंस में कर सकते ह में कर सकते हैं health and medical care में कर सकते हैं इसी टाप से education में कर सकते हैं industry में कर सकते हैं business है आपके पास entertainment में कर सकते हैं इसी टाप से आपके पास ट्रेनिंग के लिए कर सकते हैं art के लिए कर सकते हैं sports के लिए कर सकते हैं robotics के लिए कर सकते हैं ठीक है safety and security के लिए कर सकते हैं इसी टा अब भी बहुत सारे examples आपको मिल सकते हैं जहां पर हम लोग computer को या IT को या ICT को use में लेते हैं तो कुछ एक basics है आपके पास जो इसके image हम नहीं देखा है अब इन सारी चीज़ों को हम लोग फिर से तोड़ा detail में discuss करेगे means IT includes listening to music ठीक है IT क्या का includes करता है listening to music, watching movies, playing games, doing office work, chatting and sending messages, managing daily planner, EC type C reading books, paying utility bills, booking tickets to travel, bank operation, actor ठीक है computers and ICT is used in industrial, in offices and in house also the various applications area are business, banking, insurance, education, marketing, healthcare, engineering, design, military, communication, animation, research, agriculture and government और friends ये एक बहुत थोई से example से इसके अलावा भी आपके mind में जो है वो बहुत सारे examples आजकते हैं जहां पर friends हम लोग IT को use में लेते हैं ठीक है तो IT इन सारी चीज़ों को include करता है इसी राप से friends अगर हम लोग देखें तो IT को अगर हम लोग home में बात करें ठीक है घर पर हम हम लोग घर में कैसे यूज करते हैं होम में कैसे यूज आएगा तो friends हम लोग कह सकते हैं वी यूज ऑनलाइन सर्विस से टूपे यूटिलिटी बिल्स ठीक है कॉमन चीज़े है तेलीफॉन बिल्स से इलेक्रिसिटी बिल्स से गैस बिल्स है बहुत सारे एप हैं आपके प अपडेट विद दा यूज ऑफ आएट इसी टाइप से फेंज वोच एंटरेंटमेंट प्रोग्राम अन दा इंटरनेट तो आप लोग जानते हैं बहुत सारे आजकल आपके पास जो प्रोग्राम से ओनलाइन प्लेटपॉर्म से ठीक है ऐसे बहुत सारे आपके पास अलग एंड कंप्यूटर्स अब्विस एंट्रेंटमेंट के लिए यूज कर सकते हैं आप घर के अंदर है ठीक है वी गेट कनेक्टेड विद आर फैमिली रिलेटिव एंड फ्रेंड फ्रेंड विद दे यूज ऑप सोशल मीडिया ठीक है वीडियो कॉलिंग इमेल एक्सेटरा को यूज करते हुए आप लोग जो है वो आई-टी को या आई-सी-टी को यूज करें विकें बुक होटल, फ्लाइट, रेल्वेर, एंड मुवी टिकित ऑनलाइन इसी तरह किसे वी गेट एनी टाइपस ऑफ इंपरमेशन इंस्टेंडली बाइस सर्चिंग ऑन दा इंटरनेट इंटरनेट पे आपको जो भी इंफरमेशन चाहते हो जो कुछी भी देखना चाहते हो आप सर्च कर से तो घरों में हम लोग कंप्यूटर को कैसे यूज करते है आई-टी की जो कह सकते है आई-टी जो आपके पास होम कंप्यूटिंग है तो उसके क्या-क्या फीचर्स थे जो हम लोग डिसकस करें इसी तरही किसे फ्रेंट अगर हम लोग देखें तो हमारे पास है वर्क प्लेस में हम लोग आई-टी को कैसे यूज करते है आई-टी पैसलिटेट इनोवेशन, क्रिएटिव एक्सप्रेशन, टाइम मेनेजमेंट, वर्क एफिचेंसी एंड एफेक एदुकेशन सेक्टर, एदुकेशन सेक्टर में हम लोग आई-टी को कैसे यूज करते है तो फ्रेंट्स, कम्प्यूटर अद इन्फरमेशन टेखनोलोजी आर एक्स्टेंसिवली यूजड इन एदुकेशन फोर टीचिंग लर्निंग एंड एसस्मेंट, टो बहुत सारे ऐ वीडियो एंड अनिमेशन टू दा लर्निंग इस टाप से देख सकते हैं दर लर्निंग बिकम एज़ी एंड एक्सेसिबल थू आई-टी तो देखिए बिलकुल कॉमन सी चीज़े हैं आप लोग जानते हैं आपके साथ होता है स्कूल पर ऐसा कई बार आपने देखा होगा कुछ टॉपिक्स जो होते हैं जो बोर्ड पे आपको समझाया नहीं जाते हैं तो उसके लिए क्लाइस में आप लोग जाते होंगे यह हो सकता है आपकी रेगुलर गोर्ड शसेhöपीजी पर जो हैं प्रोजक्टर लगा हो सकता है या समाट बोर्ड हो बोर्ड के साथ जहां आपकी टीचर से लाइक साइंज के खूप सारे ऐसे डाइग्राम से जो आपको बोर्ड पर बताना थोड़ा मुश्किल होता है उन सारी चीज़ों को एनिमेशन के तुरू आपको बताया जाता है इसी रैप से बहुत सारे टॉपिक्स जैसे अपने सब्जेक्ट में भी हम लोग डिसकस करेंगे आगे जैसे कि हम लोग देखेंगे राइटर आएगा आपके पास में क्यालक आएगा आपके पास में इंप्रैस आएगा आपके सामने इसे राप चैस्ट जो आपना जो अपना यूणीट है कि सब्जेक्टिव स्किल्स में जिसमें हम लोग देखें कि की बोर्डिंग स्किल्स उन सारे टॉपिक्स को अपन भी फ्रेंट्स यहां पर प्रैक्टिकल देखेंगे ताइटी को यूज करते हुए इस इसी थरी के सदेखें तो the ict is used to use for education in the classroom such as e-learning classroom से आपके पास videos on experiment से इसी ताप से friends यहाँ पर educational games से आपके पास इसी ताप से friends देखे तो अपने पास smart board presentations से इसी ताप से creation of images and videos से आपके पास learning using using the cd-rom media है आपके पास इसी ताप से friends कुछ और example से like desktop publishing of magazines ठीके लैटर्स and documents इसी ताप से gathering educational information on the internet like youtube है kindle books है g suits for education है khan academy है 4.or जोर आसे बहुत सारी आपके पास में जो websites और app हो सकते जिनके तुरू आप हर topics को जो है वो information को gather कर सकते तो ठीक है तो यह कुछ basic topics है जिसमें हम लोग कह सकते classroom में आप इन सारी चीजों को use करते और अपने उस topic को बहुत अच्छे से grasp करते ठीक है इसी टाइप चे अगर आम लोग देखे तो friends next है आपके पास इसमें online learning है anywhere anytime any student in India can access the ncrt book एक एक्जामपल है ncrt की book आप कहीं से भी access कर सकते हैं ठीक है क्योंकि online platform पर available है आप बस google पर चाहिए टाइप करिए आपको जिस subject की जिस class की जो book चाहिए आप डाउनलोड कर सकते है फ्री अवेलेबल है almost ठीक है इसी टाइप से अगर हम बात करें तो थ्रूँ दा वैब साइट जैसे इसके मोबाइल एप पर भी आपको मिल जाएंगी आप सिधी डाउनलोड कर सकते हैं और डारेक्ट आप रेडी भी कर सकते हैं ठीक है तो आप लोग जानते हैं कि आजकल बहुत सारी जगे जो है वो वेब बेस ट्रेनिंग होती है मतलब आप अपने घर पे बैठी है टीचर अपने घर पे बैठा बहुत सारे इसा हो सकता है कि मैं एक online class ले रहा हूं कोई एक particular meeting कर रहा हूं और उस meeting के साथ जो है आप लोग अ website यूज कर सकते हैं या आप जो है कोई app भी यूज कर सकते हैं बहुत सारे आप लोग जानते हैं हम लोग जानते हैं गूगल मीट से आपके पास में या फिर आपके पास में Cisco के कुछ software से ठीक है तो बहुत सारे आपके पास software से हैं जिनको यूज करते हुए आप लोग कर सकते हैं आप online भी जो है बहुत सारे आपके पास topic आपके पास जो platform से जहां से आप कुछ learn कर सकते हैं इसलिए आप से प्रेंट नेच्ट टीचिंग एड़्स एंड मीडिया ICT is used mostly as a teaching ad in schools to use pictures, animation and audio visual to explain subjects that are difficult to explain अपने टॉपिक्स को make the lesson interesting using presentations तो PPT के तुरू अपने उस topic को और अच्छे से जो है वो पता सकते हैं इसलिए आप से friends organized lesson using the computer तो आपको पूरा जो पूरे साल में आप क्या-क्या topic पढ़ेंगे उन सब को computer के तुरू जो है अपने जो lesson plan उसको organize कर सकते हैं और साथ में obtain the information relevant to the subjects तो I think ये भी चीज़ है clear होगी है कि A देखा, B देखा, C देखा इसी type से friends अगर हम लोग देखें तो next है आपके पास वो है LMS यानि कि learning management system है यानि कि a learning management system is being used by many countries to manage school system जैसे इस situation में आप देख रहे हैं अभी जो current time चल रहा है उसके according देख रहे है तीचर्स जो class ले रहे हैं उसके बाद उसको record कर रहे हैं और उस recording के बाद वो जो है अपने school की website पर या अपने particular app के उपर जो है वीडियो को रखते हैं और आप कभी भी उस lesson को जो है वो वापस देख पाएंगे ठीक है इसी ताइप से आपके पास जो submit queries, getting replies and submit comments through forum इसी ताइप से देख सकते हैं आपके पास participate in the co-curricular activities via video इसी ताइप से देख सकते हैं monitor the progress of their children by parents इसी ताइप से आप देख सकते हैं कि इसमें आप लोग जो discuss कर रहे थे कि a student or teacher can register himself or herself on the official website to access LMS and can get many services from LMS the student can be benefited by using LMS as it can be used जो अभी हम लोगोंने discuss किया तो इस्कूल का जो कुछ भी काम है ठीक है चाहिए वो education से related हो अपने data के management से related हो like queries है आपके पास जो इन दिनों में आप लोग जो कुछ भी कर रहे वो सारे की सारे काम किसके त्रू है त्रू internet त्रू computers तो वो भी आपके पास किसमा आ गया यहां education sector का पार्ट है learning management system ठीक है तो इस टाप से हमने डिसकूस किया education में हम लोग जो है आईटी को कैसे use करते इसी टाप से next है आपके पास business में आप लोग कैसे use करते हैं तो computers are used in business organization for payroll calculations, budgeting के लिए, sales analysis करने के लिए, financial forecasting के लिए, managing and maintaining stocks के लिए, तो common सी चीज़े हैं आपको यह सारे चीज़े पता हो सकती है जैसे payroll calculations करना है आपको, तो calculations के लिए हम लोग यहाँ use कर सकते है आईटी को, इसी टाप से budget बनाने के लिए, तो किस तरीके से आपको जो है, अपने budget को create करना है, calculate करना है, computer use आएगा, sales क्या रहेगा, strategies वगरा, वो सब कुछ आप यहाँ से analysis कर सकते है, तुरू आईटी, इ इसी टाप से आपके पास में managing and maintaining stocks, हर जो भी आपकी business में stocks है, उनको manage करना, उसको maintain करना, यह सब काम भी हम लोग तुरू IT करते हैं, a lot of business transaction happen through internet called e-commerce, बहुत common सा नाम है, आप लोग जानते हैं, internet के तुरू जो business होता है, internet के तुरू जो commercial activities होती ही, उसको हम लोग क्या बोलते friends यहाँ e-commerce, इसी टाप से IT facilitate, marketing, साहत में देखे हैं, तो computer visit, product browsing, shopping basket, check out, tax and shopping, receipt and process order, almost सारे काम जो आप यहाँ पर जो है, वो e-commerce में करते हैं, वो सारे के सारे तुरू internet करते हैं, बिजनस का पाट है, इसी टाप से friends, e-commerce offer, services, तो बहुत सारी अलग अलग services आपको दे रहा होत like inventory management है, transactions है, आपके पास, documentation है, pk presentations है, इसी टाप से ग्यंदरिग, product information है, इसी टाप से friends, आपके पास कुछ और चीज़ है, like smart card है, such as credit card, debit card, are used in shop, these card have a metallic chip, metallic chip है, आपके पास a strip है, on which the user's personal identification number होता है, आपके पास, इसको हम लोग PIN बोलते हैं, and account number is stored and can be read when it is passed through the specific, special, reader, आप लोग जानते हैं, हम लोग कहीं बार जब shopping अगर करते हैं, कहीं shops अगर पर जाते, तो हमारे पास हमारा जो भी credit card है, या आपके पास debit card है, वो हम लोग यूज़ करते हैं, उसको हम लोग swap करते हैं, और अपना जो भी उसका particular payment है, amount है, वो हम लोग pay करते हैं, प्रोटेजी के लिए भी हम लोग जो है वो यूज में लेते हैं तो यहां एक ऐसे एक्जामबल है कि कोई कुछ-कुछ प्रोसेस हो रहा है उसको किस तरीके से लोगों तक प्रमोट किया जा रहा है तो मार्केटिंग क्या हो गया इन मार्केटिंग कंप्यूटर्स आर यूज्ट पॉर अडवर्टाइजिंग ऑफ प्रोडट्स बाय यूजिंग आर्ट एंड ग्राफिक फैसलिटीज लाइक आप लोग जो कुछ भी अडवर्टाइज वगरा देखते हैं चाहे टीवी पर देखें चाहे आपको कोई यूटूब अगरे चानल के बीच में जो प्रमोट आपको किया जाता है या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके घर के आसपास कोई होडिंग में या आपके पास जो है न्यूस पेपर अगरा में प्रिंट होते वह आ रहा है तो कोई भी किसी भी टाप का जो अपर्टाइजमेंट आफ वेरियस प्रोड़क्स सो देट गोल अप सेलिंग के अचीवड उजिंग एकॉमर्स वैपसाइट्स पीपल कें पर्चेज आइटम इवन सिटिंग आट हूम तो मार्केटिंग के तुरू जो है कह सकते हैं मार्केटिंग इस्टूरेजिस जो है व वह अपने पास से इट इन बैंकिंग तो आप लोग जानती है कि अभी हम लोगो तो यहां पर cash निकाल सकते हैं इसी टाइप ते अगर आपको cash deposit करना है machine से आप उसमें cash डाली automatic वहां पर submit हो जाएगा आप एक account से दूसरे account में पैशा डालना चाहरें आप डाल सकते हैं किसी को आपको pay करना है आप कर सकते हैं swap कर सकते हैं बहुत सारे options हैं आपके पास आज के टाइम पर तो payment करने के लिए आप आपको जो है किसी भी तरीके से आपको बैंक की जो services अगरे लेनी तो उन सब के लिए भी IT है मुझे याद ही नहीं आ रहा है कि मैं bank के अंदर पिशली बार कप गया कि जो कुछ भी पैसा जमा कराना है आपने बाहर से कराया आपको प्रिंट करने आपने बाहर से किया अंदर जाने का कोई काम ही नहीं पड़ा तो इन में से कुछ काम लैक एक account से दूसरे account में डालना क system obviously every activity of bank is now online the customers data and transactions are recorded by computers ठीक है इसी ताप से recurring deposits जो भी आपके पास है fixed deposits है आपके पास में money transfer from one account to another है आपके पास online transactions है आपके पास are done using internet ठीक है इसी ताप से capital market transactions financial analysis and related services are available in online platform ठीक है इसी टाप से bank customers use automated trailer machine like ATM for cash deposit and withdraw or to view current balance तो यह सारी चीज़े बिलकुल common है आप घर बैटे बैटे जो है वो सारी चीज़े देख सकते हैं आपका statement फिछले महीने बर का दो महीने का छे महीने का एक साल का सारी चीज़े आपको websites के तुरू और app के तुरू अविलेवन हो जाती है तो कुछ basic चीज़े थी जो हम लोग discuss करें थे banking के साथ इसी तरी के सबर हम लोग देखें तो next है आपके पास IT आप insurance में देख सकते insurance किसी भी चीज़ का कह सकते हैं यसा सकता है लाइफ insurance ले रखा है आपने बाइक का insurance कर रहा है तो इन लोगों के पास क्या होता फेंड्स आपकी जो भी information कंप्यूटर में डाल रखी है क्या आपकी policy चल रही है उस policy के लिए कह सकते कि कब वो mature होगी ठीक है इसी टाइप से आपकी policies के लिए जो premium क्या रहेगा उसका बहुत सारी चीजे जो है वो सारा ये computers के तुरू जो है store करते तो insurance companies keep all record up to date with the help of computer database, procedure for continuation of policies, starting date, date of next installment, maturity, आपके पास जो maturity date है आपके पास इसी type of interest dues है या आपके पास survival benefits है and bonus are declared by using computer in insurance companies तो आप लोग जानते हैं इतने सारे आप लोग TV में एड देख रहे होंगे जिसमें आपके पास बहुत सारी ऐसी companies है जो policies वगरा को लेकरके insurance को लेकरके आपको services provide करती है तो ऐसा हो सकता है आपके घर के आस पास कहीं कुछ offices हैं कहीं कुछ organizations हैं कहीं कुछ कह सकते हैं कि कुछ particular किसी companies की branches हो सकती जहां से आप insurance करवा सकते हैं और उसके अलावा भी आपके पास बहुत सारे options हैं आप घर बैटे बैटे online ही अपना जो कुछ भी like insurance वगरा जो है वो भी अब आप करवा सकते तो यह insurance companies भी जो है वो IT को use करते हुए ही अपना data जो है वो store करती है और उस data को जो है in particular task के लिए फिर से use में लेती है इसी तर अपने पास पहले तो एक telephone ठीक है अब phone के साथ साथ अपने पास बहुत सारे यहां पर features है तो communication is used to convey message and ideas, pictures और speeches जो है a person who receive this must understand clearly and correctly modern communication makes use of the computer system we use computers for email, chatting, video conferencing, social media like whatsapp, facebook, instagram, twitter etc ऐसे बहुत सारे app है जिनको use करते हुए हम लोग जो है अपने कुछ friends के साथ, family members के साथ, relatives के साथ जो है वो connect हो सकते हैं बहुत सारे ऐसे app जो है यहां मैंने display किया है images के तो इन मेंसे आप भी बहुत सारे use करते हैं गो like twitter है, facebook है आपके पास या Instagram या ऐसे और भी कुछ examples आपको यहां दिख रहे होंगे, किसी तरीके से friends next अपने पास यहां पर है, IT आप entertainment के लिए use में लेते हैं, तो information technology had had a major impact on the entertainment industries, तो entertainment के लिए तो करी रहे हैं, like अगर आप यहां image देखे हैं तो आप क्या करे हैं, like बहुत सारे आपके पास platform से जह जो है, आप जो है entertainment कर सकते हैं, ठीके, तो internet is a major source of entertainment, one can download and view movies, play games, chat, use multimedia, incorporate visual and sound effect using computers, ठीके, इसी ताइब से देखे हैं तो friends, digital broadcasting has changed the way we experience television, तो obviously आजकल हम लोग TV से ज़दा जो है, वो online जो है, बहुत सारे like web series, movies वगर आप लोग देख रहोंगे, like cinema all से पहले जो movies जो है, आजकल OTT platform पर available हो रही है, तो reason यही है कि कि हम लोग mostly उसके साथ connected होते जा रहे हैं, ठीके, तो यही है आपके पास digital broadcasting has changed the way we experience televisions with more attractive programming and आपके पास participation, ठीके, तो यह भी आपको clear हो चुका होगा कि IT जो है, entertainment में भी हम लेते हैं, इसी तरीके से friends next है आपके पास जो हम लोग देख सकते हैं कि science and engineering के अंदर भी हम लोग जो है IT को use में लेते हैं, तो friends कह सकते हैं कि कुछ complex scientific calculations हैं, ठीके, यह आपके पास computer added designs हैं, like हम लोग जानते हैं, autocad एक software है, जिसको use करते हैं हम लोग जो है, किसी भी चीज का जो है, model create कर सकते हैं, घर के map वगरा जो है, ठीके, तो map हो गया आपके पास में, कोई particular machines वगरा है, तो उसके map उसके जो नक्षे हैं, ठीके, वो जो बनाने का कानोखिस के तूर करते हैं, हम लोग CAD के तुरू, तो CAD के लिए अब लोग कह सकते हैं, software है, autocad है आपके पास, ठीके, तो computer added design, ठीके, इसी रेपके आपके पास है, computer added manufacturing, जिसको हम लोग cam बोलते हैं, ठीके, applications are used for drawing, designing and for simulation and testing the designs, computers are used for storing large amount of data, performing complex calculations and for visualizing three-dimensional objects, complex scientific applications like rocket launching, space exploration, etc. are not possible without the computer, तो कुछ examples use कियें, जिसमें हम लोग साइंस और एंजिनरिंग को यूज में लिया, उनके कुछ examples देखें, जो हम लोग कह सकते हैं कि साइंस और एंजिनरिंग में भी जो है, वो EG है, ultrasound है, CT scans है, एंजिनरिंग में लोग कुछ और examples भी जानते हैं, जैसे हम लोग कह सकते हैं कि जैसे आपके पास blood pressure machine हो चुका है, blood sugar machine आपके पास है, sugar machine जो आपके पास है, diabetes वगरा चेक करने लिए तो बहुत थारे आपके पास examples है, इसी टाप से हम लोग कह सकते हैं कि healthcare के साथ बेसिक लेकर healthcare के साथ और बात करें, तो जो भी pharmacy उसे related जो आपके पास जो particular business वगरा है, तो वो लोग भी जो medicines वगरा बनाने के लिए भी IT को use में लेते हैं, इसी टाप के hospitals के जो management हैं, ठीक है, उसके लिए भी हम लोग कह सकते हैं कि IT को use में लिया चाता है, ताकि वो सारे data को जो है, वो store कर सके हैं और future में उसको फिर से use कर सके हैं, तो friends, सबसे पहले देखते हैं, ICT is used in the health sector in numerous ways, hospital management system is used to maintain and manage patients record as well as various activities pertaining to hospital, ठीक है, administration, like the computerized machines are used for ECG, EEG, ultrasound and CT scans, the variety of measuring instruments and surgical equipment are used to monitor patients conditions during complex surgery, ठीक है, तो ये कुछ examples हैं, इसी टाप से देखें, तो expert system is used for diagnosis, healthcare manufacturing companies use computers to add the production of diagnosis tools and instruments, इसी तरीके से, computers are an integral part of laboratories and dispensaries, they are used in scanning and diagnosis different disease, ठीक है, तो ये कुछ basic चीजे थी, आप यहां कुछ examples देख सकते हैं, like friends, यहां आपके पास कुछ examples हो सकता है, like MRI का example हो सकता है, CT scans के examples हो सकते हैं, ठीक है, इसी टाप से आपके पास ECG के examples हो सकते हैं, तो बहुत सारे आपके पास examples यहां हम लोग discuss करने वाले हैं, प्रिंट सबसे पहले हम लोग यहां पर देखते हैं, तो अपने पास यहां है, IT in health care के अंदर देखने वाले तो यूस फॉर आइसीटी इन डियाग्नोसिस ठीक है इसमें भी अगर हम लोग देखें तो फ्रेंड सबसे पहला आपके पास से कंप्यूटराइज एक्सियल टॉमोग्राफी मशीन ठीक है तो इसको हम लोग किसलिए यूस करते हैं तो फ्रेंड कह सकते हैं यहां पर डिजिटल इंप्रेशन ऑफ इंटरन और गन्स फिल्स ठीक है तो कुछ एग्जामपल्स आप यहां देख रहे थे उसमें से एक इमेज है जो कुछ भी इस पर्टिकुलर पर्संस की जो भी रिपोर्ट है वो आप साथ में स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं तो इसमें क्या हो सकते हैं आपके बेसिकली यह जो है अपनी हार्ट बीट को जो है वो मॉनिटर करने के लिए इसको यूज में लिया जाते हैं इसी टाप से आपके पास है E.G याने की इलेक्ट्रो इनसेफ़लोग्राफी मशीन वे इस मशीन में क्या होता है? इसी राइप से फ्रेंट्स नेक्स्ट है आपके पास वह है ब्लड शुगर टेस्टिंग मशीन तो आप लोग जानते हैं ब्लड शुगर को चेक करने के लिए आपके पास मशीन से इसके तुरू यह भी आपके पास एक आईटी अनेबलड मशीन है यहने कि हेल्थ केर में आप लोग इसको भी यूज ले सकते हैं इसी तरीके से हेल्थ केर के बाद नेक्स जो आपके पास नाम आने वाला वह है government and public services के लिए भी IT को हम लोग use में लेते हैं इसमें क्या कुछ है तो हम लोग जानते हैं friends कि बहुत सारे ऐसे governments से related अगर हम बात करें तो पहले तो बात करते हैं government और non-governments जो है यह निकि NGOs वगर जो है तो वहाँ पर भी जो है वो आपको ऐसी कुछ services provide करवाते हैं जिनको use करते हुए हम लोग उनके साथ connect हो सकते हैं उनके services को ले सकते हैं friends basically बात करें income tax department है sales tax department है आपके पास ठीके यह आपको जो है वो बहुत सारे pen card है ठीकि इसी टाइब से हम लोग कह सकते हैं मैंने government services are available online जैसे electricity bills है आपके पास वो आप online पे कर सकते हैं government use electronic voting machines है आपके पास जिसको elections में हम लोग use में ले रहे हैं इसी टाइप से friends हम लोग कह सकते हैं कि इनको use करते हैं यानिकि elections में जो है electronic जो आपके पास में voting machine को use करते हैं हमने traditional voting slip and ballots जो आपके पास box है उसको जो है वो replace किया है तो basically देख सकते हैं कि governments भी जो है हमको बहुत सारे ऐसे जो है features दे रही है जिसकी through हम लोग direct government के साथ जो है वो connect हो सकते हैं तो यहाँ पर जो है बहुत सारे इसके governments की जो है schemes है आपके पास इसे digital India है भी में आपके पास में ठीक है या आपके पास में जो है कुछ NGO's है ठीक है तो आसे बहुत सारे आपके पास ऐसे examples है जिनको use करते हुए हम लोग governments के साथ जो है वो connect हो सकते हैं ठीक है तो इस तरीक friends एक बाद उन सारे topics को जो है वो go through करे थे I think आपको friends यह chapter बहुत अच्छे से समझ माया होगा उमीद करता हूँ friends के आप इस videos को देखने के बाद में जो है like करेंगे हमारे चैनल को subscribe करेंगे और साथ में shares करेंगे अपने friends के तक तो friends मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक